हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel world of investment trade में। आज हम बात करेंगे इंडस टावर शेयर के बारे में और आइडिया शेयर के बारे में। ये जो दोनों शेयर है आज खूब भागे हैं। तो इंडस इंडस टावर जो शेयर है ये करीब आज चौदह परसेंट, तेरह से चौदह परसेंट भागा है और जो आइडिया जो शेयर है वो करीब दस परसेंट के आसपास भागा है। तो इसके पीछे का रीज़न जानेंगे, कुछ लेवल देखेंगे, कुछ टारगेट देखेंगे, कुछ फाइनेंशियल देखेंगे और फंडामेंटल देखेंगे और इसके पीछे का न्यूज़ जानेंगे कि क्यों ये भाग रहा है। तो सबसे पहले इंडस टावर शेयर के बारे में चलते हैं। इंडस टावर जो शेयर है आज करीब 14 परसेंट भागा। तो आज जब ये ओपन हुआ तो करीब ये ओपन हुआ 278 पे और इसने एक हाई बना के आया, हाई बनाया उसने करीब 324 का, 324 का एक हाई बनाया और करंटली ट्रेड कर रहा है 317 पे। अभी मार्केट थोड़ा टाइम बचा हुआ है क्लोज होने के लिए, तो 317 पे ये ट्रेड हो रहा है। तो काफ़ी बड़ी कैंडल बनाया जिसने, काफ़ी तेज़ी से भागा है। तो इसके बहुत बड़े रीजंस हैं, आइए जानते हैं इसके रीजन। तो सबसे पहले इंडस टावर और vodafone idea दोनों का देखते हैं। ये दिया reason, Indus Tower rallies 10% hits over two years high, Vodafone Idea up 9%. So ये क्या दिया, in the past seven days Indus Tower has surged 25% post government announce reforms in the telecom sector. तो गवर्नमेंट ने एक अनाउंसमेंट किया हुआ है रिफॉर्म का, मैंने पुराना वीडियो में भी बनाया हुआ है, उसमें मैंने डिटेल बताया गया है कि बताया मैंने कि गवर्नमेंट टेली टेलीकॉम सेक्टर के लिए बहुत सारे आ, बहुत सारे पैकेज लेके आई है, जिसके तहत जो है गवर्नमेंट ये कर रही है कि इनको अभी कुछ ड्यूज बचे हैं वो देने की जरूरत नहीं है पाँच साल के लिए, और और जो इसके कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं इंटरेस्ट के वो सब देने की जरूरत नहीं है। इससे फ़ायदा हुआ है vodafone idea और इंडस टावर दोनों को। तो इस कारण से ये शेयर जो है भाग रहा है, मेजर रीज़न यही है। और आप चाहे तो डिटेल देखना चाहें तो मैंने पुराना वीडियो डाल बनाया हुआ है, उसका मैं लिंक अपने आई बटन पे डाल दूंगा, आप चाहे तो वहां से देख सकते हैं, या ये वीडियो के एंड में भी डाल दूंगा मैं, वहां से भी देख सकते हैं। वो पूरा डिटेल मैंने बनाया है, बट यहाँ पर एक ओवरव्यू मतलब हाई लेवल पे जो है मेन न्यूज़ वो मैं आपको बताता हूँ। तो ये 15 सितंबर को cabinet union cabinet approved a release package for the telecom sector that includes a 4-year moratorium on a payment of statutory dues by telecom companies as well as allowing 100% foreign direct investment through the automatic route. So 100% direct F, FDI का डायरेक्ट investment कर सकते हैं, जो कि बहुत बड़ा अच्छा चीज़ है इसके लिए, टेलीकॉम सेक्टर के लिए। ये अब ग्रो करने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। और अभी जो है डिमांड जो है ये जब से पेंडेमिक आया है, ये नेट का और ऑनलाइन चीज़ों का बहुत डिमांड आया है, तो ये काफ़ी डिमांड में है। अभी जो है धीरे धीरे करके ये चाहे तो जो रेट्स हैं, रेट्स भी बढ़ा सकते हैं, डिमांड क्योंकि ज़्यादा है तो रेट्स बढ़ा बढ़ाने के चांसेस लग रहे हैं, जिससे इनको प्रॉफिट होने के चांसेस लग रहे हैं। अभी देखते हैं आगे क्या होगा, बट ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। तो ये मेन न्यूज़ था और मैंने भी ये पूरे डिटेल में आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, बट ये मैंने आपको ओवरव्यू बता दिया। 5G का भी आने वाला है तो उससे भी प्रॉफिट होने वाला है और ये इनके कुछ ड्यूज़ बचे हैं वो सब डिटेल दिया हुआ है। बट ओवरऑल ये है कि इनको काफ़ी बेनिफिट हुआ है vodafone Idea और इंडस टावर को, जो गवर्नमेंट ने जो लाया है पैकेज उसके तहत। तो आइए थोड़ा फाइनेंशियल भी देखते हैं। सबसे पहले इंडस टावर का देखते हैं, फाइनेंशियल रिवेन्यू देखते हैं। रेवेन्यू 2021 में तेरह हजार, thirteen thousand nine fifty four crore का था, काफ़ी ज़्यादा था। उससे पहले जो है six thousand seven forty three का था, काफ़ी तेज़ी से बढ़ा इसका रेवेन्यू। नेट प्रॉफिट देखेंगे 2021 में 2912, उससे पहले 1918 था, तो काफ़ी बड़ा जंप हुआ इनके नेट प्रॉफिट में। ईपीएस में देखेंगे 17.52, उससे पहले 17.84, तो अर्निंग पर शेयर भी बढ़ा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न जानते हैं, प्रमोटर के पास जो है 70% है और उनके शेयर जो है प्लेज है, करीब 40% जो है शेयर प्लेज है। जनरली शेयर यदि प्लेज होते हैं तो अच्छी बात नहीं होती, बट इनके शेयर प्लेज हैं अभी। अभी एफआई की बात करते हैं, एफआई का जो है करीब 27% है इनका स्टेक। डीआई का देखते हैं 2.6% है डीआई का। पब्लिक के पास देखते हैं, पब्लिक के पास देखेंगे तो 0.73, तो पब्लिक के पास बहुत कम है, एफआईआई, डीआई और प्रमोटर के पास पड़े हुए हैं। तो share holding pattern okay okay है। आइए देख थोड़ा वोडाफोन का भी देखते हैं फाइनेंशियल कंडीशन। तो रेवेन्यू के टर्म्स पे देखेंगे 2021 में 41,952 करोड़ का था, उससे पहले जो 44,957 करोड़ का था, तो घटा था इनका रेवेन्यू। इनका जो नेट प्रॉफिट है minus forty four thousand four sixty four, उससे पहले minus seventy four thousand two thirty three crore, तो प्रॉफिट जो है थोड़ा सा बढ़ा है। 2021 में ईपीएस देखेंगे माइनस फिफ्टीन पॉइंट फोर जीरो, उससे पहले minus twenty seven point two six, तो ईपीएस, ईपीएस थोड़ा बढ़ा है इनका, तो ठीक ठाक हुआ है, बट अभी भी लॉस मेकिंग है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं, प्रमोटर के पास जो है करीब 72%, कोई भी शेयर प्लेज नहीं है। एफआई के पास देखेंगे 4.29, और यदि डीआई का देखेंगे, डीआई के पास करीब है 1.31 के आसपास है। पब्लिक के पास देखेंगे, पब्लिक के पास 22.36 है।
तो ठीक ठाक होल्डिंग है इसमें भी promoter F I D I का। तो ये शेयर जो है आ, आप समझ सकते हैं ये शेयर जो है इंडस टावर और आइडिया जो है ये गवर्नमेंट का मेनली पैकेज आया है जिस कारण से बढ़ा है। तो मेरे ख्याल से इसमें कुछ क्वांटिटी ली जा सकती है आइडिया में। आइडिया करीब ग्यारह रुपए के आसपास चल रहा है, आप चाहे तो उसमें भी अपना थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और ये इंडस टावर में भी कर सकते हैं। इंडस टावर में यदि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो एक मैंने लेवल ड्रॉ किया है 283 का, तो आप 283 के ऊपर बाई करें, एक स्टॉप लॉस लगा के रखें 279 या 280 का, ये स्टॉप लॉस लगा के रखें। यहाँ पर यदि आता है तो यहाँ से एग्जिट कर सकते हैं, बट इसके ऊपर आप बाई कर सकते हैं। तो ये मेरी एनालिसिस थी, आ, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था या मेरी थिंकिंग थी या मेरी समझ थी। अब अपना खुद का एनालिसिस करें और उसके बाद ही कोई पैसा लगाएं, खुद का रिसर्च करें उसके बाद ही पैसा लगाएं, क्योंकि प्रॉफिट लॉस आपको होगा, तो आप अपना उसके अकॉर्डिंग डिसीजन लें। तो आपको ये कैसा लगा न्यूज़ और ये एनालिसिस, आप मुझे कमेंट करके बताइए, या आपको टारगेट क्या लगता है इंडस टावर या फिर आइडिया का, आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं। और कुछ और न्यूज़ है तो आप कमेंट में डाल सकते हैं ताकि दूसरे लोगों को भी बेनिफिट मिल सके। और आपने लाइक या डिसलाइक कर सकते हैं, और यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा मेरा एक Telegram Channel है जहां पर मैं Free के intraday Future option Swing trading के कॉल देता हूं, वो बिल्कुल Free है, आप चाहे तो उसे ज्वाइन कर सकते हैं। और वहां पर जो भी कॉल दी जाते हैं वो केवल एजुकेशन पर्पस के लिए है। उसका जो लिंक है मैं अपने यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर के इसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये वीडियो मैं ख़त्म करता हूँ। यदि आप इंडस टावर और आइडिया शेयर में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये दोनों शेयर आपके लिए प्रॉफिटेबल रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।